हेलो दोस्तों, हम शुरू करेंगे आपका conductors और insulators को। तो एक एक करके हम इन दोनों को समझते हैं। आप पे क्या होते हैं, एक साइड हम इसमें कैटेगरी आपकी बनाते हैं conductors की, और एक साइड में आपकी कैटेगरी बनाएंगे हम insulators की। तो पहले आइए देखते हैं आपका conductors के बारे में। तो conductors आपके वो मटेरियल होते हैं जो अपने थ्रू चार्ज को फ्लो होने की अनुमति दें। इसका मतलब दोज मटेरियल्स, वो materials, those materials which allow, which allow flow of electric charge through them, जो अपने थ्रू, जो अपने अंदर से इलेक्ट्रिक चार्ज को फ्लो होने की अनुमति दें, उसको बोलेंगे आपका क्या, conductors. और वो मटेरियल्स, दोज मटेरियल्स, वो मटेरियल जो अपने through, which does not allow, जो अपने थ्रू इलेक्ट्रिक चार्ज को, which does not allow flow of electric charge through them, जो अपने थ्रू इलेक्ट्रिक चार्ज को फ्लो होने की अनुमति ना दे, उसको बोलेंगे आपका इंसुलेटर। तो ये दो हो गए आपके, यानी कि जो अलाउ करते हैं, जहां से आपका इलेक्ट्रिक चार्ज फ्लो करता है उसको बोलेंगे आपका क्या, conductors. और जहां से आपका फ्लो ना कर पाए उसको बोलेंगे आपका क्या, इंसुलेटर। इसकी एग्जांपल के अंदर हम आते हैं कि इसकी एग्जांपल आपकी कौन-कौन सी होती हैं। तो देखो एग्जांपल्स, एग्जांपल्स के अंदर आपका जितने भी मेटल्स आपके होते हैं, almost all metals are good conductor of electricity. तो यहां पे इसके एग्जांपल आपके आ जाएंगे मेटल्स। और मेटल्स के अंदर भी मेटल्स आपके क्या होते हैं, जैसे हम बात करते हैं सिल्वर, गोल्ड, जैसे हम रोज आपका पढ़ते हैं न्यूज़पेपर में कि भाई चांदी का रेट आज इतना हो गया, सोने का रेट आज आपका इतना हो गया, तो ये आप पे क्या होते हैं, ये आपके होते हैं मेटल्स। तो मेटल्स के अंदर आपका सबसे पहले आपका आएगा सिल्वर, और सिल्वर आपका क्या होता है, ये आपका बेस्ट कंडक्टर होता है electricity का, इससे बेस्ट कुछ नहीं होता मेटल्स में। तो यहां से ये आपका हो जाएगा बेस्ट कंडक्टर ऑफ electricity, ये बेस्ट कंडक्टर है आपका। और क्योंकि सिल्वर की जो कॉस्ट है वो बहुत ही ज्यादा होती है, जिसकी कॉस्टिंग हम लोग बियर नहीं कर पाएंगे, तो इसका मतलब आपका क्या हुआ कि सिल्वर आपका क्या होता है, बहुत ही रेयरली यूज्ड होता है, छोटे छोटे इक्विपमेंट्स में आपका बेशक से यूज किया जाता है, लेकिन बड़े इक्विपमेंट्स में आपका यूज नहीं होता। हम लोग अपने चारों तरफ क्या देखते हैं अपने घरों में, या तो हम देखेंगे आपका कॉपर, कॉपर को देखते हैं, या फिर आपका देखते हैं हम एल्युमिनियम को। कॉपर का मतलब आपका क्या हुआ कि कॉपर आपका कहलाता है तांबा, कॉपर को क्या बोलते हैं हम, तांबा। तो नेक्स्ट आपका कॉपर, ठीक है। फिर आपका क्या होगा, एल्युमिनियम, एल्यूमिनियम।
फिर आपका होता है गोल्ड, एटसेट्रा। एटसेट्रा के अंदर जैसे आपका टंगस्टन की वायर जो बल्ब्स के अंदर यूज होती है, ये भी आपका क्या होता है, गुड कंडक्टर आपका होता है, ठीक है। तो ये आपके कुछ conductors हैं। इनमें देखिए कॉपर और एल्युमिनियम, ये तो आपको अपने घरों में ही मिल जाएगा। कॉपर का मतलब आपका क्या हुआ, जहां से आपकी वायर्स होती हैं उसके ऊपर आपका इंसुलेटर होता है, उसके अंदर आपका क्या मिलता है, मोस्टली कॉपर ही मिलता है। या फिर अगर आपकी मेन लाइन से कोई वायर आ रही है वहां पे आपको एल्युमिनियम भी देखने को मिल सकता है, तो उसको बोलते हैं आपका क्या, एल्युमिनियम। तो ये तो हो गए आपके मेटल्स की कैटेगरी। इसके अलावा कुछ आपके अलॉयज भी आते हैं इसमें। तो अलॉयज के अंदर आपके कौन-कौन से हैं वो भी जरा हम देख लेते हैं। अलॉयज का मतलब होता है मिक्सचर ऑफ टू और थ्री मेटल्स या कॉम्बिनेशन ऑफ टू और थ्री मेटल्स, दो या तीन मेटल्स को मिला के आपका बना दिया जाता है क्या, अलॉय। तो अलॉय के अंदर आपका देखिए जैसे नाइक्रोम, नाइक्रोम आपका एक हीटिंग एलिमेंट है जो हीटर्स के अंदर आपका यूज होता है। तो नाइक्रोम आपका किस किस का अलॉय होता है, ये आपका अलॉय होता है निकल और क्रोमियम का, निकल क्रोमियम का एक अलॉय है। फिर उसके बाद में हम बात करें मैग्नीन की, तो मैग्नीन भी आपका क्या होता है, एक अलॉय होता है। ये किस किस का अलॉय है, मैग्नीज, मैग्नीज देखिए ध्यान रखिए मैग्नीशियम अलग होता है, मैग्नीज अलग होता है। तो ये आपका किसका अलॉय है, मैग्नी, मैग्नीज का है आपका, निकल और आयरन का आपका अलॉय होता है। तो मैग्नीज, निकल और आयरन का अलॉय है। इसके अलावा आपका क्या है, कॉन्स्टेंटन, कॉन्स्टेंटन ये आपका किस किस का अलॉय होता है, कॉपर, निकल और जिंक का आपका अलॉय होता है। इसको हम कई बार बोलते हैं आपका यूरेका, इसको क्या बोलते हैं आपका यूरेका, तो ये भी बोल सकते हैं हम, या फिर आपका क्या बोलेंगे इसको, कॉन्स्टेंटन आपका बोलेंगे। तो ये आपके एग्जाम्पल हुए किसके, conductors के। अब हम देखते हैं आपके एग्जाम्पल किसके, insulators के। तो इंसुलेटर के एग्जाम्पल के अंदर आपका क्या आएगा, देखिए एग्जाम्पल, इसका एग्जाम्पल आपका आएगा वुड, लकड़ी, जैसे पेड़ आपके होते हैं, या फिर आपके जैसे मेज, जैसे आपके स्टूल वगैरह, ये सब कुछ किसके बनाए जाते हैं, आपके वुड के बनाए जाते हैं। तो ये सारी चीजें आपके किसमें आती हैं, इंसुलेटर में। वुड आपका क्या एक इंसुलेटर होता है। और आपका क्या होता है, जैसे जो इलेक्ट्रीशियन हमारे घरों के अंदर काम करने के लिए आता है, वो कई बार ग्लव्स पहन के रखता है, वो ग्लव्स आपके किसके बने होते हैं, रबड़ के आपके ग्लव्स बने होते हैं। तो वो रबड़ आपका क्या है, एक इंसुलेटर है। तो अगला आपका क्या आ जाएगा, रबड़, ठीक है। और आपका क्या हो जाएगा इसके अंदर, जैसे अगर हम देखते हैं अपने घरों के बाहर आपको कुछ पोल्स नजर आते हैं, electricity के पोल्स, उनके ऊपर एक ब्राउन कलर का आपको इंसुलेटर नजर आएगा। वो आपका किसका बना होता है, वो बना होता है आपका पोर्सलेन का, या फिर हमें व्हाइट कलर का आपका इंसुलेटर नजर आएगा। ये दोनों आपके की क्या होते हैं, पोर्सलेन ही आपका होता है। तो ये आपका क्या हो गया, एक इंसुलेटर होता है। वहां पे आपके फो-, जो जितने भी पोल्स होते हैं वहां पे आपके क्या यूज होता है, इंसुलेटर आपका यूज होता है। और मोस्टली आपका कौन सा यूज किया जाता है, पोर्सलेन। इसके अलावा हमारे घरों के अंदर जैसे जो शीट रहती है, जो प्लास्टिक की शीट हम देखते हैं जहां पे स्विच आपका कनेक्टेड होता है, उसको बोलते हैं आपका बैकलाइट शीट। तो ये बैकलाइट की शीट्स आपकी होती हैं। और आपका क्या होता है, माइका। माइका भी एक आपका इंसुलेटर की तरह यूज कर सकते हैं हम इसको, ठीक है। ये भी आपका इंसुलेटर बनाया जाता है इससे भी। और आपका क्या होता है, सेरेमिक। सेरेमिक भी आपका एक इंसुलेटर है। और आपका क्या होता है, ड्राई एयर, ये भी आपका किसकी तरह काम करता है, इंसुलेटर की तरह काम करता है। तो ये आपके हो गए कुछ insulators. इसके अलावा आपका पेपर भी आपका इंसुलेटर की तरह काम करता है। तो ये आपकी कैटेगरी हो गई insulators की, और ये आपकी कैटेगरी हो गई किसकी, conductors की। अब हम इसमें देखते हैं कि किसकी कंडक्टिविटी सबसे ज्यादा होती है और किसकी कंडक्टिविटी सबसे कम होती है, ठीक है। तो दोस्तों कंडक्टिविटी आपकी सबसे ज्यादा होती है मेटल्स की। तो कंडक्टिविटी ऑफ मेटल्स, मेटल्स की कंडक्टिविटी यानी कि मेटल आपके सबसे बढ़िया कंडक्टर होते हैं, तो conductivity of metals is higher than, ये आपकी ज्यादा होती है किससे, जैसे आपके ऑर्डर में लिखे हुए हैं, यानी कि मेटल्स की अलॉय से ज्यादा और इंसुलेटर की अलॉय से कम। इसका मतलब conductivity of metals is higher than conductivity of alloys. Alloy से इसकी कंडक्टिविटी ज्यादा हो जाती है। और सबसे कम आपकी कंडक्टिविटी किसकी रहती है, कंडक्टिविटी ऑफ इंसुलेटर। इंसुलेटर तो बैड कंडक्टर होते हैं, ये अभी हमने देखा। तो इसका मतलब आपका क्या हो गया, सबसे ज्यादा मेटल्स की, फिर उसके बाद में अलॉयज की, और फिर उसके बाद में आपका किसकी रहेगी, इंसुलेटर की आपकी कैटेगरी रहती है। तो ये आपका इस तरीके से आपका ऑर्डर है। अब हम इसमें देखते हैं कि क्यों आपके conductors चार्ज को अलाउ करते हैं फ्लो होने के लिए और इंसुलेटर आपके क्यों नहीं करते। इन दोनों का जरा हम रीजन जानने की कोशिश करते हैं कि ऐसा क्यों है। तो दोस्तों conductors क्यों आपके चार्ज को फ्लो होने की अनुमति देते हैं और इंसुलेटर क्यों नहीं देते, इसका रीजन हम देखने से पहले जरा हम एल्युमिनियम को जान लेते हैं कि एल्युमिनियम आपका क्या होता है। तो एल्युमिनियम आपका क्या है, एक मेटल है जिस, जिसका एटॉमिक नंबर आपका क्या होता है, 13 आपका एटॉमिक नंबर होता है। इसका मतलब आपका क्या हुआ, ये जो 13 है आपका, ये आपका क्या होता है, एटॉमिक नंबर। और एटॉमिक नंबर का मतलब आपका क्या हुआ कि यहां पे Number of protons, number of protons आप पे कितने हैं? तेरह हैं। और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी आप पे कितने हैं यहाँ पे? थर्टीन। दोनों आपके तेरह तेरह हैं। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी आप पे कितने हैं? तेरह। अब जरा हम इसकी कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं कि इसकी कॉन्फ़िगरेशन के अंदर आपका क्या-क्या होता है। तो मान लीजिए ये आपका न्यूक्लियस हो गया। न्यूक्लियस के अंदर आपको पता है भाई यहाँ पे आपके प्रोटॉन होंगे और साथ में आप पे क्या होंगे? न्यूट्रॉन होंगे। तो ये इसका मतलब न्यूट्रॉन का मतलब जिसके ऊपर कोई चार्ज नहीं, प्रोटॉन का मतलब पॉजिटिव चार्ज। तो न्यूक्लियस आपका क्या होता है? एक पॉजिटिव चार्ज बॉडी होती है आपकी, और इसके चारों तरफ आपके इलेक्ट्रॉन्स क्या करते हैं? घूमते रहते हैं। तो यहां से ये मान लीजिए आपके इलेक्ट्रॉन्स की शेल है, ये आपकी पहली शेल हुई, इसके अंदर दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, और इसके बाद में आपकी नेक्स्ट शेल, इसके अंदर आपके टोटल इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे जी एट। इसके अंदर टोटल कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे आपके? एट। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात और आठ। तो आठ इलेक्ट्रॉन आपके इस शेल के अंदर हो गए, और इसके आगे जो शेल आएगी उसके अंदर आपके कितने हो जाएंगे? उसके अंदर आपके आ जाएंगे तीन, एक, दो और तीन। अब देखो यहां से, अब एल्युमिनियम को अगर आपकी स्टेबिलिटी चाहिए तो आपका क्या होगा? टू, एट और थ्री। इसका मतलब ये अपने तीनों इलेक्ट्रॉन को लूज कर देगा। अब लूज कर देगा तो इसका मतलब इसको क्या मिल जाएगी? स्टेबिलिटी, क्योंकि दो और आठ पे स्टेबिलिटी मिलती है। तो इसके पास में दो ऑप्शन होते हैं वैसे आपका क्या, एक तो ये आपके तीनों इलेक्ट्रॉन दे दे, डोनेट थ्री इलेक्ट्रॉन्स, या तो तीन इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दे, या फिर कहीं से इसको पांच इलेक्ट्रॉन और मिल जाएं, तो it will take, take पांच इलेक्ट्रॉन्स। तो पांच इलेक्ट्रॉन कोई देगा नहीं, तो इसी वजह से ये आपका क्या कर देता है, अपने तीनों इलेक्ट्रॉन को दे देता है कहीं पे। तो इसका मतलब ये क्या करता है आपका डोनेटिंग नेचर का होता है, ठीक है। तो डोनेटिंग, डोनेटिंग नेचर का अगर आपका रहेगा तो इसका मतलब आपका क्या होगा, ये तीनों इलेक्ट्रॉन को लूज कर देगा और इसके अंदर सिर्फ दस इलेक्ट्रॉन बचेंगे। उसके बाद में ये अपने आप को स्टेबल महसूस करता है। तो तीन इलेक्ट्रॉन जब इसने दे दिए, जब इसने तीन इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिए, तो इसका मतलब यहां पे सिर्फ दो और आठ बचा, ठीक है। अब देखो जब पहले आपका क्या था, ये आपके नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी तेरह थे और इलेक्ट्रॉन्स भी आपके कितने थे, तेरह। अब जब ये तीन इलेक्ट्रॉन दे देगा तो इसके अंदर कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बचेंगे, number of electrons left after donating, after donating three electrons, तब आपके कितने आपके बच जाएंगे इसमें, सिर्फ आपके दस इलेक्ट्रॉन्स आपके बचेंगे। दस इलेक्ट्रॉन बचे, इसका मतलब जो आपके प्रोटॉन्स का जो चार्ज है वो आपका डोमिनेटिंग हो जाएगा। तो एल्युमिनियम को हम लिखेंगे ए एल थ्री प्लस। क्या लिखेंगे आपका? ए एल थ्री प्लस। क्यों? क्योंकि तीन पॉजिटिव चार्ज इसके ऊपर बढ़ गया है, तो इसका मतलब प्रोटॉन्स आपके यहां पे क्या हो गए, हैवी हो गए, और इसके ऊपर कौन सा चार्ज आ गया, पॉजिटिव चार्ज आपका आ गया। अब देखो प्रोटॉन्स तो आपके मूव कर नहीं सकते क्योंकि न्यूक्लियस आपका क्या होता है, एक स्टेशनरी होता है, चारों तरफ सिर्फ इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। तो इसका मतलब आपका जो चार्ज होगा यहां पे थ्री पॉजिटिव, ये आपका क्या हो गया यहां पे फिक्स आपका हो गया है कि थ्री पॉजिटिव चार्ज आपका रहेगा। अब जरा हम इसमें देखते हैं कि इसने क्या किए, तीन इलेक्ट्रॉन फ्री कर दिए आपने, तो ठीक है, तो वो चीज यानी कि वो मटेरियल जिसके अंदर आप पे क्या होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उसको बोलते हैं आपका conductors. और जहां पे फ्री इलेक्ट्रॉन्स ना हो उसको बोलेंगे आपका insulators. तो ये दोनों कैटेगरी आपकी होती है। अब इनको जरा दोनों को अलग-अलग हम लिख लेते हैं। तो अब जरा हम इसमें लिखते हैं कि conductors आपके क्यों electricity को अलाउ करते हैं। तो यहां से they allow flow of electricity, electricity through them, ठीक है। और ये क्या करते हैं, they does not allow, they does not allow flow of electricity through them, ये आपके अलाउ नहीं करते। क्यों नहीं करते? ड्यू टू, क्यों इसका रीजन होता है, due to the presence of, यहां पे आपके प्रेजेंट होते हैं free electrons, due to the presence of free electrons, ठीक है। और यहां पे due to the absence of free electrons, क्योंकि यहां पे फ्री इलेक्ट्रॉन्स आपके एब्सेंट रहते हैं, इस वजह से ये आपका क्या नहीं करता है, फ्लो ऑफ electricity नहीं होने देता और ये आपका फ्लो होने देता है। तो ये हमने देखा conductors और इंसुलेटर के बारे में। अब हम इसमें जानते हैं कि कैसे हम पहचानेंगे कि एक आपका कंडक्टर है या फिर आपका इंसुलेटर। तो हम एक सेल लेंगे, सेल यानी कि इस टाइप से, ये आपका एक सेल हुआ और यहां पे आपका टर्मिनल होगा पॉजिटिव और यहां पे आपका टर्मिनल देखने को मिलेगा नेगेटिव। ये एक्सपेरिमेंट आप अपने घर पे भी कर सकते हैं। तो यहां पे एक पॉजिटिव होगा और एक आपका क्या रहेगा, नेगेटिव। पॉजिटिव का मतलब यहां पे आपकी क्या है, हाई कंसंट्रेशन है, किसकी, high concentration of positive charge, और यहां पे आपकी लो कंसंट्रेशन है पॉजिटिव चार्ज की, low concentration of पॉजिटिव चार्ज, या फिर हम इसको बोलें कि यहां पे आपका क्या है, हाई कंसंट्रेशन है, किसकी, high concentration of negative charge. ये हम इसमें समझ सकते हैं। इसका मतलब पॉजिटिव और इसका मतलब आपका क्या होगा, नेगेटिव। अब हम क्या करेंगे, एक आपकी कनेक्टिंग वायर लेंगे। कनेक्टिंग वायर का मतलब एक छोटी सी वायर लेंगे और उसको एक टर्मिनल को यहां पे आपका कनेक्ट करेंगे और दूसरे टर्मिनल को इसके नेगेटिव पे कनेक्ट करेंगे। और एक छोटा सा हम लेते हैं बल्ब, तो बल्ब आपका यहां पे हम कनेक्ट कर देंगे इसको, तो बल्ब आपका सिंबल होता है ये, बल्ब का सिंबल आपका ये रहेगा। तो अगर आपका बल्ब ग्लो करता है तो इसका मतलब वो आपका क्या रहेगा, कंडक्टर होगा। अगर आपका बल्ब ग्लो करेगा then it means it is conductor, और अगर नहीं किया तो इसका मतलब इंसुलेटर आपका। तो अगर ये बल्ब ग्लो करता है तो यहां से if bulb glows, if bulb glows, इसका मतलब आपका क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि यहां से आपके जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, क्योंकि नेगेटिव चार्ज है आपका, तो नेगेटिव चार्ज का मतलब इलेक्ट्रॉन्स आपके क्या कर रहे हैं, इस बल्ब के थ्रू फ्लो कर रहे हैं। और ये आपका कहां पे जा रहे हैं, आपका पॉजिटिव चार्ज पे जा रहे हैं, क्योंकि आपका जो चार्ज होगा वो कहां से कहां पे जाता है, जहां पे कंसंट्रेशन आपकी ज्यादा होती है वहां से जहां पे कंसंट्रेशन कम होती है वहां पे आपके इलेक्ट्रॉन्स जाएंगे। ठीक है, इसका मतलब आपका सेम ऐसे ही होता है जैसे मान लीजिए आपके पास में एक टब है और ये टब, या फिर हम इसको समझ सकते हैं कोई भी आपकी बाल्टी है जो आपकी किसकी भरी हुई है, पानी की भरी हुई है। मान लीजिए ये आपकी पानी की भरी हुई बाल्टी है और यहां से आपने इसको कनेक्ट कर दिया एक छोटे बाल्टी में जो आपकी बिल्कुल खाली थी, यानी उसके अंदर आपका पानी नहीं है। तो पानी अगर आपका नहीं होगा तो यहां से आपका चा-, आपके फ्लो होना शुरू हो जाएगा पानी का, और पानी का फ्लो यहां पे आपका क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। ठीक है, तो ये बाल्टी आपकी पहले खाली थी और यहां पे अब आपका क्या हो गया, धीरे-धीरे पानी आना स्टार्ट हो जाएगा। इसका मतलब यहां पे वाटर की जो कंसंट्रेशन है, वाटर की कंसंट्रेशन ज्यादा है, वाटर कंसंट्रेशन इज मोर, और यहां पे वाटर कंसंट्रेशन इज लो, यहां पे लो है, इसी वजह से आपका पानी आना स्टार्ट हो गया। ठीक है, इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि जहां पे कंसंट्रेशन आपकी ज्यादा होगी वहां से आपके नेगेटिव चार्ज यानी कि इलेक्ट्रॉन्स आपके फ्लो करना स्टार्ट करेंगे थ्रू बल्ब, और जब ये बल्ब के थ्रू आपके जाएंगे तो बल्ब आपका ग्लो करेगा, यानी कि बल्ब आपका लाइट देना शुरू हो जाएगा। और जहां से आपका ये बल्ब आपका लाइट देना शुरू होगा तो इसको हम बोलेंगे if bulb glows it is conductor. ये आपका क्या है, एक कंडक्टर है, इसको हम ऐसे समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका हुआ बल्ब के बारे में। अब दूसरी चीज आपका देखो, आपके दिमाग में एक चीज आ रही होगी कि भाई पॉजिटिव चार्ज आपका क्यों नहीं फ्लो कर रहा है यहाँ पे, यहाँ पे आपने सिर्फ नेगेटिव चार्ज को ही क्यों लिया। इसका रीजन आपका यह है कि जब हमने एल्यूमिनियम का एग्जाम्पल लिया था तो हमने क्या देखा था कि न्यूक्लियस के अंदर आपके प्रोटॉन होते हैं और सिर्फ आपके कौन मूव करता है, इलेक्ट्रॉन मूव करता है, प्रोटॉन आपके एज इट इज रहते हैं। तो इसका मतलब आपका क्या हुआ कि प्रोटॉन आपके मूव नहीं करवा रहे हैं, यहां पे सिर्फ आपके क्या मूव करेंगे, इलेक्ट्रॉन्स। और इसी वजह से हमने इसकी जो डायरेक्शन ली है वो नेगेटिव चार्ज से पॉजिटिव चार्ज की तरफ ली है, यानी कि सिर्फ आपका किसका फ्लो हो रहा है यहाँ पे, इलेक्ट्रॉन्स का आपका फ्लो हो रहा है। ये आपने यहां से देखा कि अगर आपका बल्ब ग्लो करता है तो ये आपका रहेगा कंडक्टर, और अगर आपका नहीं करता है, जैसे कि अगर मैं बल्ब की जगह आपका कुछ और लेता हूं, मान लीजिए आपने लिया वुड को, यानी कि लकड़ी को ले लिया और ऐसे ही आपने उसको कनेक्ट करवाया, देखते हैं कैसे। मान लीजिए आपने फिर से एक सेल लिया, ये आपका सेल हो गया और यहां पे आपका रहेगा पॉजिटिव और यहां पे आपका रहेगा नेगेटिव। और आपने क्या लिया, कनेक्टिंग वायर्स ली, यानी कि सिंपल आपकी वायर्स ले ली और इस सेल को कनेक्ट कर दिया। इस बार बल्ब की जगह आपने लिया एक वुडन का पीस। तो मान लीजिए एक वुड का पीस है आपके पास में, ये आपका वुडन पीस हो गया, ठीक है। और इस बार आपने इसको कहां पे कनेक्ट करवाया, इस बार आपने इसको कनेक्ट कराया इसके दोनों एंड पे। अब जरा हम इसमें देखते हैं कि क्या आपका फ्लो होगा या नहीं होगा। तो इसके लिए जैसे हम वुड आपका कनेक्ट करेंगे, क्योंकि वुड आपका क्या है, एक इंसुलेटर है, तो इंसुलेटर की वजह से ये अपने थ्रू इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो नहीं होने देगा। तो जैसे हम वुडन पीस को यहां पे कनेक्ट करेंगे, no charge transfer takes place, no charge transfer takes place through wood, takes place through wood, ठीक है। तो इसका मतलब वुड आपका किसकी तरह काम कर रहा है, इंसुलेटर की तरह काम कर रहा है। अब ऐसा ही एक्सपेरिमेंट हम आपकी जो शीट होती है घरों के अंदर, जो स्विच होता है, उसको भी यहाँ पे कनेक्ट करके हम देख सकते हैं कि वो, आ, वहां पे आपका चार्ज का फ्लो हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो इसका मतलब अगर चार्ज का फ्लो नहीं होगा तो इसका मतलब वो आपका क्या होगा, इंसुलेटर। और अगर आपका चार्ज फ्लो हो रहा है तो आपको कोई ना कोई चेंज देखने को मिलेगा, जो भी डिवाइस हम यहाँ पे मिल-, लगाएंगे। तो अगर आपका चेंज देखने को मिलेगा इसका मतलब कंडक्टर, और अगर आपका नहीं मिलेगा इसका मतलब आपका क्या होगा, वो इंसुलेटर हो जाएगा। तो ये आपका हुआ कंडक्टर्स और इंसुलेटर के बारे में। अब हम इसमें जानेंगे कि कौन सी ऐसी फोर्स होती है या कौन सी ऐसी ताकत होती है जो आपके इलेक्ट्रॉन्स को फ्लो करवाती है, ठीक है। यानी कि अब हम नेक्स्ट टॉपिक में आपका पढ़ेंगे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, पोटेंशियल डिफरेंस या फिर इसको बोलते हैं वोल्टेज। ये तीनों हम देखेंगे नेक्स्ट टॉपिक में।